हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ Shaheen Syed. I hope आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे मटन सीख बोटी की एक बहुत ही सिंपल और टेस्टी रेसिपी। अगर bakreid का गोश्त आपके पास है, बोनलेस बोटियाँ पड़ी हुई हैं बहुत सारी, तो आप इस तरह से गोश्त की botitikka कबाब बना सकते हैं। बिल्कुल मार्केट स्टाइल जैसे सीख पर लगाकर बोटी बनाई जाती है कोयले पर, ये वही रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिए। मैंने यहाँ पे आधा किलो गोश्त लिया है, तो ये गोश्त मैंने बड़े पीसेस इस तरह से करवाए थे। पकने के बाद ये अपने साइज़ से ऑलमोस्ट श्रिंक होके आधे रह जाते हैं। इसमें अब हम ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। मेरा गोश्त बहुत ज़्यादा सख्त नहीं है, अगर आपका मटन ज़्यादा सख्त है, बड़े बकरे का है, तो आप उसमें थोड़ा सा पपीते का पेस्ट लगा सकते हैं। एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच भर के हल्दी, एक चम्मच छोटा सा गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर लिया है मैंने, और ये मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच धनिया पाउडर। साथ में हम ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच नमक। अंदाजे से मैंने ऐड किया है, ज़्यादा ऐड करने से एकदम से नमक हो जाता है because ये ड्राई है प्रिपरेशन। और इसमें मैंने ऐड किया है एक बड़े नींबू का रस। साथ साथ हम यहाँ पर ऐड कर देंगे थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच ऐड किया था। फूड कलर ऑप्शनल है, लेकिन इससे कलर अच्छा आता है और जो टिक्का है वो देखने में अच्छा लगता है। अभी इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसको आपके पास टाइम है तो एक घंटा मैरिनेट कर लें, तो इससे मैरिनेशन अंदर तक अच्छे से मूर जाता है और बहुत अच्छे से ये प्रिपेयर हो जाता है। तो मैंने इसको इंस्टेंट बनाया था, मैरिनेट नहीं किया था ज़्यादा टाइम, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी थोड़ा देर आप मैरिनेट कर लें। यहाँ पे मैंने प्रेशर कुकर लिया है, इसमें हम ये सारे बोटी हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। साथ साथ मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी भी ऐड कर लूँगी, तो बोल में थोड़ा सा पानी ऐड करके उसको क्लीन करके मैंने यहाँ पे ऐड किया है तकरीबन एक पाव कप के आसपास। मैंने नीचे कोई भी ऑयल या घी का इस्तेमाल नहीं किया है, डायरेक्ट उसको कुकर में ऐड कर लिया है। ऐड करके थोड़ा सा मैं उसको बेस पे इस तरह से स्प्रेड कर लूँगी, क्योंकि अभी मटन ने भी काफ़ी हद तक पानी रिलीज़ कर लेना है, तो हम उसी के जूसेस में उसको कुक कर लेंगे। इसको हम कवर कर लेते हैं। एक विसल मैंने हाई फ्लेम पे लगाया था, उसके बाद आपने फ्लेम लो मीडियम कर लेना है और फिर उसको कम से कम 10 से 12 मिनट, 15 मिनट, जितना टाइम गोश्त गलने के लिए लगे उतना आप रख दें। जब वो ठंडा हो जाए पूरी तरह से, गैस बंद करने के बाद, तब आपने खोल लेना है। आप देख सकते हैं प्रिपरेशन बहुत ड्राई ही है अभी, लेकिन हमने इसको थोड़ा भून लेना है ताकि मसाला पूरा ड्राई होके मटन को लिपट जाए। क्योंकि मैंने इसमें ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया था, इसलिए मैंने थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है। आप ऑयल की जगह पे बटर या घी लगा सकते हैं थोड़ा सा नीचे, और इसको आपने मीडियम फ्लेम पे इस तरह से मिक्स कर लेना है आराम से कि बोटियाँ टूटे नहीं। कुछ टाइम के बाद ये ऐसे ड्राई दिखने लगेगा, ऑयल सेपरेट हो जाएगा, मटन का खुद का जो फैट्स है वो भी इसमें थोड़ा सा रिलीज़ हुआ है।
तो बस इसको थोड़ा सा भून लें ताकि मसाले जो हैं वो अच्छे से बिल्कुल ड्राई हो जाएं, पूरा नीचे लगने लगे जब और मटन को पूरा कोट हो जाए तब तक आपने अच्छे से भून लेना है। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो बस ध्यान रखें कि बस वो अच्छे से भुन जाए। नीचे देख सकते हैं आप ड्राई हो गया, पूरा मटन को लिपट गया है और ये अभी बिल्कुल तैयार है। आप चाहें तो इसको ऐसे ही रिलिश कर सकते हैं, bhunagosht, बट इसको बिल्कुल मार्केट स्टाइल टेस्ट देने के लिए मैंने यहाँ पे कोयला ऐड किया है। कोयले को बहुत अच्छे से रेड हॉट कर ले गैस पे, फिर उसको बीच में रख के थोड़ा सा ऑयल उस पर आप ऐड कर लें ताकि वो स्मोक होने लगे। कवर करके उसमें हम थोड़ी सी धुनी दे देंगे ताकि सारी जो कोयले की का जो एक फ्लेवर है वो बोटियों में आ जाए। ये देखिए, तो यहाँ पे ये बनकर तैयार है। पकने के बाद ये बहुत थोड़ा सा ही रह गया था, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी था। तो इसको अभी हम मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी एक बोल के अंदर। घर पर हमारे पास अगर सीख अवेलेबल नहीं है और कोयला अगर अवेलेबल नहीं है तो आप इसको बिना तंदूर, बिना बाबे के भी बना सकते हैं प्रेशर कुकर में। ये इतनी बोटियाँ गल गई थी, बिल्कुल मुंह में घुल रही थी। ये देखिए, मैं आपको तोड़कर भी एक दिखा देती हूँ। आप इसको kabab chutney के साथ रिलिश कर सकते हैं। kabab chutney का लिंक मैं नीचे दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मेरे चैनल पर अवेलेबल है वो वीडियो, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care, bye.